आज की इस वीडियो में हम लोग दस gk questions देखेंगे और अच्छे से कैसे याद हो जाए उसका भी रिक्वायर्ड ट्रिक जहाँ भी नेसेसरी होगा हम ट्रिक के साथ देखेंगे, मज़ेदार ट्रिक से। तो टाइटल है First in India, इंडिया में सबसे पहला कौन बना, क्या बना, मेल में, ठीक है, मेल First in India. तो सबसे पहला first temporary president of the constituent assembly. जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली था वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन का हम लोग का निर्माण हो रहा था। तो कॉन्स्टिट्यूशन बना कहाँ पर? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के एक पहले प्रेसिडेंट थे टेम्प्रोरी प्रेसिडेंट, दूसरे परमानेंट प्रेसिडेंट। टेम्प्रोरी प्रेसिडेंट थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा और इनका टेन्योर मात्र तीन दिन का था, इलेवेंथ दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स से लेकर थर्टींथ दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स। उसके बाद परमानेंट प्रेसिडेंट बन गए first permanent president of the constituent assembly doctor Rajendra Prasad. इनका tenure thirteenth December nineteen forty six से लेकर twenty six November nineteen forty nine. इनका छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन तक ही क्यों रहा? क्योंकि उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का काम यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। यहाँ पर छब्बीस नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन को कॉन्स्टिट्यूशन बनकर रेडी हो जाता है, लागू में नहीं आता, बनकर रेडी हो जाता है। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के प्रेसिडेंट का भी काम खत्म हो जाता है यहाँ पर। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बने first permanent president of the constituent assembly और बाद में छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को पहले प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी बने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये कैसे याद होगा? देखिए दो पर्सन का नाम याद रखना है, दोनों डॉक्टर हैं, यानी पीएचडी किए हुए हैं दोनों। तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? तो सभी को याद रहता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो यही पहले कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के भी प्रेसिडेंट रहे। कौन से प्रेसिडेंट? Permanent president. तो बाकी जो नेक्स्ट बचे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ये भी प्रेसिडेंट थे। ये कौन से प्रेसिडेंट थे? Temporary president of the constituent assembly. तीन दिन का इनका टेन्योर था। Next, first commander in chief of free India. Commander in chief बहुत ही हैवी पोजीशन है, तो कमांडर इन चीफ के पोस्ट पर वही रहेगा जो जिसमें बहुत ताकत रहेगा, जो कई कई किलोमीटर तक दौड़ सकेगा, पैदल दौड़ सकेगा बिना थके हुए कई कई किलोमीटर तक। तो first commander in chief of free India general K M Cariappa, ठीक है, general K M Cariappa, K M Cariappa इनका नाम था। और किलोमीटर को हम लोग शॉर्ट में के एम ही लिखते हैं। तो जो पर्सन कई कई किलोमीटर तक पैदल ही दौड़ जाएगा, बिना थके दौड़ेगा, उसे ही कमांडर इन चीफ बनाया जाएगा ना। तो first commander in chief of free India, India आज़ादी मिल गई, इंडिया देश को इंडिपेंडेंस मिल गया, तो first commander in chief of free India कौन बने? General K M Cariappa, K M Cariappa, K M Cariappa. Next, first Indian Nobel laureate, first Indian Nobel laureate Rabindranath Tagore. यहाँ पे लॉरिएट ट टैगोर, ट ट से लॉरिएट एंड होता है तो ट से टैगोर का स्टार्ट होता है, तो लॉरिएट टैगोर, लॉरिएट टैगोर। तो first Indian Nobel laureate Rabindranath Tagore.
Next, first Indian जज of the International Court of Justice doctor Nagendra Singh. देखिए जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस होता है ये इंटरनेशनल कोर्ट होता है, यहाँ पर इंटरनेशनल मुद्दे आते हैं, जहाँ पर दो अलग अलग देश आते हैं, वो मुद्दे वो इश्यूज इंटरनेशनल कोर्ट में आते हैं। तो जो इंटरनेशनल लेवल पर जो भी इश्यूज अराइज होता है वो काफ़ी उसमें जहरीला इशू होता है, काफ़ी उसमें, ठीक है, बहुत नफ़रत भरा भरा होता है। तो जहरीला ऐसा जहर, नाग नाग का जो जहर होता है ना, उससे भी ज़्यादा जहर, जैसे अभी रशिया एंड यूक्रेन का वॉर चल रहा है तो कई सारे लोग मारे जा रहे हैं, बेगुनाह लोग भी मारे जा रहे हैं, फालतू में इतना पॉल्यूशन हो रहा है, एयर पॉल्यूशन हो रहा है, नॉइज़ पॉल्यूशन हो रहा है, मतलब देखा जाए तो केवल एंड केवल खराबी ही है उसमें, अच्छा ही कुछ भी नहीं हो रहा है, बेगुनाह लोगों की जान जा रही है। तो क्या है ये मुद्दा, जो इशू है काफ़ी जहरीला इशू है। तो जहरीला इशू को सॉल्व करने के लिए वैसा ही कोई होगा, नाग का जहर का काट भी तो नाग ही होगा ना, तो नाग के जहर जहर के जैसा जो इशू है उसको काटने के लिए कौन आएगा, नागेंद्र आएंगे, डॉक्टर नागेंद्र सिंह। तो first Indian जज of the International Court of Justice, first Indian जज की बात हो रही है, फर्स्ट जज की बात नहीं हो रही है, first Indian जज of the International Court of Justice बने डॉक्टर नागेंद्र सिंह, ठीक है, doctor Nagendra Singh. Next, first Indian to get Bharat Ratna award doctor S Radhakrishna, doctor Sarvepalli Radhakrishna. First Indian to get Bharat Ratna. देखिए जो रत्न होता है, रत्न मतलब क्या हुआ, आभूषण हो गया, जो काफ़ी ज़्यादा बेशकीमती, जिसका कोई मूल्य नहीं है, अमूल्य, बेशकीमती रत्न। तो हम लोग इंडिया में कई सारे गॉड गॉडेस, कई सारे भगवान देवता होते हैं, तो सबसे ज़्यादा वन ऑफ the most जो अमूल्य या जिनको रत्न कहा जाएगा वो उनको किसको कहा जाता है, राधा एंड कृष्णा। श्री कृष्णा होते हैं, राधा एंड श्री कृष्णा की प्रेम कहानी बहुत ही प्रचलित है, प्रेम के मिसाल इन लोगों को कहा जाता है। तो जो राधा कृष्णा हुए वो क्या है, भारत के रत्न है। तो तो सबसे पहले भारत रत्न अवार्ड किसे मिला गया, किसे मिला, doctor S Radhakrishna. Next, first field marshal, पहले फील्ड मार्शल कौन बने? देखिए फील्ड मार्शल भी काफ़ी हेवी पोस्ट है, तो फील्ड मार्शल वही बनेगा जो वन मैन आर्मी रहेगा, एक इंसान बहुत ही अनेक इंसानों का, अनेक लोगों का जिसके पास शक्ति रहेगा, ताकत रहेगा, वही फील्ड मार्शल बनेगा। तो कौन बना, General S F J Manekshaw. अनेक मनेक, ठीक है, अनेक लोगों की शक्ति है इनके पास, तो अनेक से बन गए मनेक। तो first field marshal General S F J Manekshaw, Manekshaw, first field marshal Manekshaw. Next, first Indian to swim across the English Channel.
देखिए इंग्लिश चैनल को स्विम करना है, तैरना है, तो कौन तैरेगा? जो काफ़ी माहिर रहेगा तैरने में, स्विम करने में जो काफ़ी माहिर रहेगा वही तैर के तैरेगा। तो first Indian to swim across the English Channel कौन है? मिहिर सेन। मिहिर माहिर, काफ़ी माहिर इंसान थे ये सेन साहब, काफ़ी माहिर थे, तो कौन बन गए? Mihir Sen. Next, first Indian to get get Jnanpith award. Jnanpith award पाने वाले पहले इंडियन जी शंकर कुरूप। देखिए फिर से हमारे इंडिया में कई सारे देवी देवता भगवान कई सारे हैं, हिंदू गॉडेस, तो सबसे ज़्यादा जिनको कहा जाता है कि पूरी सृष्टि, पूरे जगत का ज्ञान जिनके पास है, किनके पास है? शंकर जी के पास है, शंकर भगवान के पास है। तो शंकर जी, शंकर भगवान के पास ज्ञान, हर चीज़ का ज्ञान है। तो ज्ञानपीठ अवार्ड पाने वाले पहले इंडियन कौन बन गए? G Shankar Kurup. G Shankar Kurup, first Indian to get Jnanpith award, G Shankar Kurup. Next, first Muslim president of Indian Republic doctor Zakir Hussain. देखिए जो हुसैन है, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनका इस्लाम में काफ़ी ज़्यादा, इनका एक बहुत ही अहम क्या कहा जाएगा रोल इस्लाम में इनका रहा है। इस्लाम के खातिर इन्होंने शहीद हो गए लेकिन अपना सर नहीं झुकाया, इस्लाम को झुकने नहीं दिया। तो काफ़ी ज़्यादा इस्लाम को फॉलो करने वाले कौन होते हैं? उनको मुस्लिम कहा जाता है, जो इस्लाम रिलीजन को फॉलो करते हैं। तो इस्लाम के लिए इन्होंने शहीद हो गए लेकिन इस्लाम के परचम को लहरा दिया, इस्लाम के परचम को झुकने नहीं दिया, इस्लाम को झुकने नहीं दिया हुसैन। तो फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट मतलब भी वही होता है जो देश का सबसे पहला नागरिक हो गया, सबसे फर्स्ट इंसान, जो सबसे अच्छा इंसान जिसको कहा जाएगा वो प्रेसिडेंट हो गया। तो first Muslim president of Indian Republic कौन हो गए? Hussain, doctor Zakir Hussain. First Muslim president of Indian Republic doctor Zakir Hussain. तो ये था इस वीडियो में हमारा दस GK question with tricks. I hope आप समझ गए होंगे, याद करने में काफ़ी यूज़फुल आपको हुआ होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।